इंडोनेशिया के इस गाँव बुंडेर में ये समय पानी जमा करने का है। बारिश में जब तीखी बौछारें पड़ती हैं तो बुंडेर भी तैयार रहता है। हर कोई जितना हो सके उतना पानी जमा कर लेता है। प्रसेतिया वीडी एक बड़े से टैंक में बारिश का पानी जमा करते हैं। वो कभी-कभी तो एक लाख लीटर पानी जमा कर लेते हैं, जो साल भर चलता है। पानी की गुणवत्ता भी अच्छी है। उनका परिवार इस पानी का इस्तेमाल कपड़े धोने, खाना पकाने और पीने के लिए भी करता है। हालाँकि कुछ लोगों को बारिश का पानी नहीं सुहाता।
Tapi kalau pas ada tamu teman dari kota itu kalau mau ngasih minuman dari air hujan itu ya kita mesti ngomong dulu, maaf ini air hujan gitu.
शहर से जब मिलने वाले या दोस्त आते हैं तो हमें बताना पड़ता है, माफ़ करिए, ये बारिश का पानी है। हमें चिंता होती है कि वे उस पानी को नहीं पिएंगे।
Karena takutnya nanti kan kalau dari kota kan nggak mau.
जब उन्हें पता चलता है कि ये बारिश का पानी है तो वे इसे अक्सर नहीं पीते हैं या ज़रा सा ही लेते हैं।
Kadang diberitahu kasih air hujan, cuman diseruput tok, dicicipin tok, terus nggak dihabisin itu.
इंडोनेशिया में बहुत से लोग बोतल बंद पानी खरीदते हैं, लेकिन बुंडेर में इसकी ज़रूरत नहीं। यहाँ लोग इलेक्ट्रोलिसिस से पानी को साफ कर लेते हैं। पानी से एक विद्युत तरंग गुजारी जाती है जो रासायनिक प्रतिक्रिया के जरिए सूक्ष्म जीवों को मार देती है। पानी की पीएच वैल्यू भी बढ़ जाती है। पादरी रोमो किरजीतो ने उन्हें यह तरीका सिखाया है। उन्होंने बुंडेर में एक रेन वाटर समुदाय बनाया है।
Jadi yang semula itu kalau hujan mengeluh,
लोग बारिश के पानी को लेकर शिकायत करते थे क्योंकि भीग जाते थे, लेकिन अब बारिश होने पर खुश होते हैं।
dan perubahan pikiran,
उनका रवैया बदला है। गांव वाले ज्यादा बचत कर सकते हैं, उन्हें पीने का पानी खरीदने की जरूरत नहीं।
mereka menjadi lebih hemat, mendapatkan tidak harus membeli, hanya menampung tinggal elektrolisa.
बारिश का पानी जमा करो और उसका ट्रीटमेंट करो, यही काफी है।
किरजीतो के लिए पानी जीवन का मकसद है। बारिश के पानी की गुणवत्ता को सुधारने का आसान तरीका खोजने के लिए उन्होंने अपनी छोटी सी लैब में बरसों प्रयोग करते हुए बिताए हैं। शुरू से ही उनका लक्ष्य था कि हर किसी को मुफ्त पीने का पानी मिले। इंडोनेशिया में हाल के बरसों में पीने का पानी का नियंत्रण निजी कंपनियों के हाथ में चला गया है, सरकार के समर्थन से। निजीकरण का मतलब है कि इंडोनेशिया के बहुत से लोगों को पीने का पानी खरीदना पड़ेगा।
Mandiri ini yang apa masih masih jadi tantangan global juga.
बेरोक टोक पीने का पानी मिलना एक वैश्विक चुनौती है। कौन गारंटी दे सकता है कि पेयजल उद्योग पूरी ईमानदारी से काम करेगा?
Nah, kita tahu kalau nanti ada industri yang jujur gitu.
लेकिन इंडोनेशिया में बारिश के पानी को बचाने के अन्य कारण भी हैं। बुंडेर के पास साफ पानी के चुनिंदा स्रोत ही हैं। ये ज्वालामुखी माउंट मेरापी के करीब है। रेत खनन से भी पानी की गुणवत्ता पर असर पड़ता है। जमीन का कटाव तेज होने से नदी के तल को नुकसान हो सकता है। इसलिए विशेषज्ञ बारिश के पानी को जमा करने पर जोर देते हैं।
We know that the potential of water or rainwater in Indonesia is a lot of about 200,000 until 4,000 millimeter per year.
हम जानते हैं कि इंडोनेशिया में पानी की कीमत समझी नहीं जा रही है। हर साल 2000 से 4000 मिलीमीटर बारिश होती है। पारंपरिक रूप से बहुत से लोग बारिश का पानी इस्तेमाल करते थे।
Traditionally, already use rainwater.
नई टेक्नोलॉजी की वजह से उन्होंने रेन वाटर तकनीक पीछे छोड़ दी।
Only because of new technology, they lack the rainwater technology.
हम लोगों को समझाएँगे ताकि वो बारिश का पानी जमा करने की तकनीक सीख सकें।
We will bring back people to understand, to develop technology for rainwater harvesting.
जल विज्ञानी आगुस मारियोनो कहते हैं कि बारिश का पानी जमा कर सूखे के हालात से भी निपटा जा सकता है। शहरों में भी बारिश का पानी जमा किया जाता है। कांति जानिस अपनी छत पर बारिश का पानी जमा करती हैं। बतौर वकील वो अक्सर ग्रामीण आबादी और पर्यावरण के मुद्दे उठाती हैं। वो कहती हैं कि बहुत सारा बोतल बंद पानी ग्रामीण झरनों से आता है तो गांव वालों को पानी मुफ्त मिलना चाहिए।
These people who live in the village, they should be able to get the water for free, but because uh, most of the uh, water spring housed in private private side, uh, people must buy the water, and there's something wrong about it, and I don't want to be part of it.
जो लोग इन गांवों में रह रहे हैं, उनको तो पानी मुफ्त मिलना चाहिए। लेकिन बहुत सारे झरने चूंकि निजी कंपनियों के हैं तो लोगों को पानी खरीदना पड़ता है। और ये गलत है और मुझे इसका हिस्सा नहीं बनना है।
इंडोनेशिया के अधिकांश लोग इस बात पर सहमत होने लगे हैं। सरकार का भी मन बदला है और वो बारिश के पानी से जुड़ी परियोजनाओं को प्रायोजित करने लगी है। बुंडेर में आज जो हो रहा है वो एक दिन पूरे देश में हो सकता है। संसाधनों का इस्तेमाल समझदारी से करना होगा।
Kalau saya sekarang lebih percaya diri dengan adanya air elektrolisa.
मुझे लोगों को ये पानी ऑफर करते हुए वाकई गर्व होता है। मैं कहता हूँ, आइए इसका स्वाद चखिए।
Menjadi, menjadi kebanggaan tersendiri.
ये इलेक्ट्रोलिसिस से साफ किया हुआ पानी है।
Mas ini air banyu setrum, monggo dirasain gitu.
पादरी रोमो किर्जितो खुश हैं कि उनके बहुत सारे ट्रेनिंग कोर्सों और गांव वालों से बात करने की वजह से गांवों के हालात बदले हैं।
Saya mendambakan bahwa
लोग पानी से प्यार करें, उसे संभालें, उसके बारे में जागरूक बनें और उसका रचनात्मक ट्रीटमेंट करें। जब हम किसी चीज़ से प्यार करते हैं तो उसके प्रति हमारा रवैया सकारात्मक होता है।
cinta air, mengolah air, mempelajari air, menginovasi pengolahannya, itu bagian dari mencintai air.
इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि ये बारिश का पानी है या कुएं का, उसकी कीमत समझनी चाहिए।
पानी की कीमत का अंदाज़ा होने का मतलब ये भी है कि बुंडेर की भावी पीढ़ियों और इंडोनेशिया के दूसरे गांवों में भी पानी निरंतर मिलता रहे।